सात समुंदर की ये कहानी पढ़ते हैं हम लोग, साथ साथ पढ़ते हैं हम लोग साथ साथ, और इसे कंप्लीट भी करेंगे साथ साथ एंड इसे समझेंगे भी साथ साथ। तो आज की हमारी कहानी है एक 37 ईयर ओल्ड बिजनेसमैन की, जो अपनी फैमिली के साथ वर्ल्ड टूर पे निकलता है थ्रू अ शिप, यानी उन्हें सात समुंदर पार करके वर्ल्ड टूर करना था। तो आखिर ये फैमिली कौन कौन सी प्रॉब्लम फेस करते हैं इस जर्नी में एंड क्या ये अपनी जर्नी को कंप्लीट कर पाएंगे। सो, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे hornbill बुक का chapter number 2, we are not afraid to die if we can all be together, जिसके ऑथर है Gordan Cook and Alan East. तो आराम से जुकू मुकू बैठो एंड थ्री डी एनिमेशन का मजा लो, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद एग्जाम में तो इस चैप्टर से फुल मार्क्स ले आओगे आराम से। तो चलो शुरू करते हैं चैप्टर को। उससे पहले हम लोग समझते हैं एंड मिलते हैं हमारे चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर से। हेलो दोस्तों, मैं हूं तुम्हारे चैप्टर का सबसे मेन कैरेक्टर एंड मैं तुम लोगों को ये चैप्टर नरेट करूंगा, यानी कि समझाऊंगा। हाय, मैं हूं मैरी, तुम्हारे नरेटर की वाइफ। हे, मैं हूं जोनाथन एंड मैं तुम्हारे नरेटर का बेटा हूं। हेलो गाइस, मैं हूं सुजैन, जोनाथन की बहन। सो, ये थे हमारे चैप्टर के सबसे मेन कैरेक्टर। सो चलो चैप्टर को शुरू करते हैं। अब नरेटर जो कि 37 ईयर ओल्ड एक बिजनेसमैन थे, वो हमें इस चैप्टर को ये बोलते हुए स्टार्ट करते हैं कि जुलाई 1976 में मेरी वाइफ मैरी, मेरा 6 साल का बेटा जोनाथन, मेरी 7 साल की बेटी सुजैन, हम लोग चारों प्लाईमाउथ इंग्लैंड से शिप के वर्ल्ड टूर पे निकलते हैं, जो कि कैप्टन जेम्स कुक ने 200 सालों पहले कंप्लीट किया था। मैंने और मेरी वाइफ ने 16 सालों तक इसके लिए ट्रेनिंग किया एंड अपने आप को प्रिपेयर किया था। हमारा शिप का नाम वेव वॉकर था, जो कि 23 मीटर लॉन्ग था एंड उसका वेट 30 टन्स था। हमने इसके टेस्टिंग में कई महीने बिता दिए एंड इसे रफेस्ट वेदर में टेस्ट किया। हमारे प्लान जर्नी का 3 साल बहुत अच्छा गुजरा। हमने 1,05,000 किलोमीटर बिना कोई दिक्कत के पार किए, जो कि था वेस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका से केप टाउन तक। अब ईस्ट में आगे बढ़ने से पहले हमने दो crewman, American Larry Wiggle and Swiss Herb Sizzler को रख लिया ताकि वो हमारी हेल्प करे वर्ल्ड की roughest sea, that is Southern Indian Ocean को टैकल करने में। आगे बढ़ने के दूसरे ही दिन मौसम बहुत ख़राब हो जाता है, बहुत ज़ोर ज़ोर से विंड चलने लगती है एंड ये फ्यू वीक्स तक कंटिन्यूसली चलती है। विंड की मुझे कोई भी चिंता नहीं थी, लेकिन वेव्स की जो साइज़ थी वो 15 मीटर्स तक ऊंची थी, जो डराने वाली थी। दिसंबर 25 तक हम 3500 kilometre east of Cape Town पहुंच गए थे। खराब मौसम के बावजूद हमने क्रिसमस बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट किया। हम होप कर रहे थे कि मौसम न्यू ईयर तक और अच्छा हो जाए और मौसम चेंज भी होता है, लेकिन हमारे बुरे के लिए सेकेंड जनवरी को वेव्स बहुत ऊंची बनने लगी। हम लोग छोटा सा स्टॉर्म जिप यूज कर रहे थे, फिर भी बहुत तेजी से आगे ट्रैवल कर रहे थे, दैट इज 8 नॉट्स की स्पीड पे। जिप बेसिकली एक ऐसा पार्ट होता है जिससे बोट की स्पीड कंट्रोल होती है। इसकी फोटो आप स्क्रीन पे देख सकते हो। एयर की साउंड से हमारे ईयर्स में पेन हो रहा था। हमने सारे जिप्स नीचे कर लिए थे ताकि बोट की स्पीड कम हो जाए। हमने लाइफ राफ्ट तैयार कर ली, लाइफ लाइन्स अटैच कर ली, ऑयल लगा लिया एंड लाइफ जैकेट्स पहनकर वर्स्ट सिचुएशन के लिए तैयार हो गए थे हम लोग। अब 6 पीएम के अराउंड सी बहुत साइलेंट हो गया, विंड स्पीड बहुत घट गई और अचानक मौसम पूरा डार्क हो गया और ये शांति तूफान से पहले वाली शांति थी। अब मुझे बहुत ज़ोर से आवाज़ आती है। मुझे लगा कि ये क्लाउड की साउंड है जो हमारे तरफ आ रहा था, लेकिन मैं रियलाइज़ करता हूँ और डर जाता हूँ कि ये तो क्लाउड है ही नहीं, ये तो एक बहुत बड़ी वेव है जो कि हमारे तरफ आ रही थी। इस वेव की साइज डबल थी कंपेयर टू नॉर्मल वेव्स। ये वेव डायरेक्ट हमारे शिप से टकराती है एंड जोरदार धमाका होता है। मेरा सर जोर से जाकर व्हील में टकरा जाता है एंड मैं बेहोश होने वाला होता हूँ एंड डायरेक्ट उस समय पे मैं सीधे पानी में गिर जाता हूँ शिप से। मुझे लगता है कि मेरी डेथ बहुत ज़्यादा पास है एंड मैं उसे पीसफुली एक्सेप्ट भी कर रहा था। अनएक्सपेक्टेडली मेरा हेड पानी से खुद ब खुद बाहर आ गया। मैंने देखा कि शिप मेरे से कुछ मीटर्स की दूरी पे था एंड शिप हॉरिजॉन्टली पलट गई होती है, लेकिन अचानक ही दूसरी तरफ से एक जोरदार वेव आती है जिससे बोट फिर से सीधी हो जाती है। मैं तुरंत ही शिप पे जाता हूँ। वेव्स के कारण शिप इधर उधर टॉस हो रहा होता है, जिसके कारण मेरी लेफ्ट रिब्स क्रैक हो जाती है, मेरे दांत टूट जाते हैं एंड माउथ ब्लड से भर जाता है। लेकिन एनी हाउ मैं शिप के व्हील को संभालने लगता हूँ ताकि बोट बैलेंस्ड रहे। अचानक मैरी आती है और चिल्लाते हुए बोलती है, हम डूब रहे हैं, डेक टूट गया है, शिप में पानी भर रहा है, व्हील को तुम संभालो, ऐसा नरेटर बोलते हैं और वहां से चले जाते हैं अंदर की तरफ। वहां मैं देखता हूं कि लैरी एंड हर पागलों के जैसे शिप से पानी निकाल रहे होते हैं। Clothes, crockery, charts, tins, toys, ये सारी चीज़ें पानी में फ्लोट कर रही होती है। फिर मैं बच्चों की केबिन में जाता हूँ और पूछता हूँ, क्या तुम लोग ठीक हो? बच्चे रिप्लाई करते हैं, हाँ। सुजैन बोलती है, लेकिन मेरा माथा दर्द कर रहा है और माथे में एक बम्प दिखाती है, यानी उसके आई के ऊपर का जो सर था वो फूल जाता है। वो बोलते हैं कि मुझे उस समय ये देखने का टाइम नहीं था कि उसे कितना चोट लगा था। हैमर, स्क्रू एंड एक स्ट्रॉन्ग कपड़ा जिसे कैनवा बोलते हैं, उसे लेकर मैं शिप में ऐसे पार्ट्स में गया जहां पे पानी आ रहा था एंड मैं उसे रिपेयर करने की कोशिश करता हूँ एंड उस कोशिश में मैं कुछ हद तक सक्सेसफुल भी होता हूँ। लेकिन प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाता है जब हैंड पंप जिसे शिप से पानी बाहर निकल रहा होता है उसमें डर्ट फंस जाता है एंड वो बंद हो जाता है।
अब शिप में पानी का लेवल धीरे धीरे बढ़ने लगता है। जितने भी शिप में इक्विपमेंट्स थे वो सारे पानी की वजह से खो जाते हैं। लेकिन मुझे याद आता है कि हमारे पास एक इलेक्ट्रिक पंप चार्ट रूम के नीचे रखा हुआ है एंड थैंकफुली वो काम करता है। वो रात बहुत ठंडी थी एंड वो एक एंडलेस नाइट जैसी दिख रही होती है। हमें रेडियो में कोई भी आंसर नहीं मिल रहा था एंड ये ऑब्वियस सी बात थी क्योंकि हम लोग वर्ल्ड के ऐसे जगह पे थे जहां सिग्नल पकड़ना बहुत डिफिकल्ट था। सू यानी कि सुजैन का माथा और ज़्यादा फूल गया था, आईज ब्लैक हो गई थी एंड उसने दिखाया कि उसके आर्म्स में भी बहुत चोट लगी थी। मैंने पूछा कि तुमने मुझे उस टाइम ये क्यों नहीं दिखाया, तो वो रिप्लाई करती मैं आपको और ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहती थी उस समय जब आप हम लोगों की लाइफ बचाने की इतनी ज़्यादा कोशिश कर रहे थे। थर्ड जनवरी का नया दिन स्टार्ट होता है। पंप्स के चलते शिप में वाटर लेवल कंट्रोल में रहता है एंड दो आवर के रेस्ट के बाद वो लोग रोटेशन में काम करते थे, यानी कि दो आवर्स कोई और काम करता था एंड एक जन आराम करता था एंड इस तरह के रोटेशन में वो लोग काम करते थे ताकि प्रेशर किसी एक जन पे ना आए। अब उस बड़ी सी वेव को हिट किए हुए पंद्रह घंटे बीत जाते हैं। हम ऑस्ट्रेलिया जो कि नेक्स्ट टारगेट था वहाँ तक अब शिप को नहीं लेकर जा सकते थे क्योंकि जो शिप की कंडीशन थी वो बहुत ख़राब हो चुकी थी। मैं चार्ट्स को चेक करता हूँ एंड मैं कैलकुलेट करता हूँ कि हमारे सबसे पास दो आइलैंड थे, उनमें से एक था एम्स्टर्डम जो कि एक फ्रेंच साइंटिफिक बेस था एंड ये हमारा लास्ट होप था सर्वाइवल का क्योंकि हमारा इंजन भी ख़राब हो चुका था। अब next day that is fourth जनवरी का डेट आता है। 36 hours of continuous pumping of water के बाद वाटर लेवल शिप में बहुत कम हो जाती है। मैरी को अब कुछ बिस्किट्स एंड खाने का सामान मिलता है एंड हम लोग दो दिन बाद मील खाते हैं। 4 पीएम के अराउंड से ब्लैक क्लाउड शिप को फिर से घेरने लगे। विंड 40 नॉट्स की तेज़ी में चलने लगती है, मौसम ख़राब होता है एंड फिफ्थ जनवरी को हमारी सिचुएशन फिर से ख़राब हो गई। मैं अंदर जाकर बच्चों को जैसे ही संतावना देने गया कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, डरो मत, वैसे ही जॉन यानी कि जॉनथन पूछता है डैडी क्या हम लोग मरने वाले हैं? तो फिर मैं जैसे ही जॉनथन को आगे समझाने जाता हूँ वो आगे कंटिन्यू करता है we are not afraid of dying if we all be together, यानी कि हम लोग मरने से नहीं डरते हैं अगर हम लोग सभी साथ मरे, यानी कि अगर आप, मैं, मम्मी एंड सू साथ में अगर मरे तो भी मरने से मुझे डर नहीं लगता क्योंकि हम लोग साथ ही में मरेंगे।
एंड यहीं से हम लोगों के चैप्टर का टैगलाइन निकलता है, यानी कि टाइटल निकलता है we are not afraid to die. ये बात सुनकर मेरे पास कोई भी वर्ड्स नहीं था, यानी कि नरेटर बोलते हैं कि ये बात सुनकर मेरे पास कोई भी वर्ड्स नहीं था। मैं फिर बच्चों के केबिन से निकलता हूँ और मैं सी से लड़ने के लिए उस टाइम पे पूरा तैयार था। मैं बाहर जाकर शिप के आगे के साइड को रिपेयर कर लेता हूँ ताकि शिप के आगे के जर्नी के लिए स्ट्रांग बन जाए। इवनिंग के टाइम पे मैं और मैरी साथ में हाथ पकड़ के बैठे थे और पानी को देख रहे थे जो शिप में आ रही थी एंड वो धीरे-धीरे भर रही थी। हमें लग रहा था कि हमारी एंड बहुत नियर है। वेव वॉकर ने रात का तूफान झेल लिया था। अब 6 जनवरी का दिन आता है। उस दिन विंड काफ़ी शांत हो गया था। मैं रूम में जाकर कैलकुलेट करता हूँ कि हम कहाँ हैं। बहुत कैलकुलेट करने के बाद मुझे पता लगता है कि हमारे अराउंड 1,50,000 वाइड सी है एंड हमें उसमें 65 किलोमीटर की एक वाइड आइलैंड ढूंढनी थी, यानी कि ये काम लगभग में इम्पॉसिबल था। जब मैं कुछ सोच रहा था तभी सू पेन में आती है एंड मुझे एक कार्ड देती है एंड उस कार्ड को देखकर मैं बहुत हंसता हूँ एंड उसमें सू ने थैंक यू लिखा होता है। अब ये देखकर मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हो जाता हूँ। मैं रूम में जाकर बहुत सारे कैलकुलेशन करता हूँ ऐसे कंपास से जो पूरा एक्यूरेट भी नहीं था, क्योंकि एक्यूरेट कंपास पानी में खो गया था। मैं कैलकुलेशन के बाद ऊपर के डेक में जाता हूँ 2 पी एम के अराउंड एंड लैरी को बोलता हूँ कि 180 डिग्री पे तुम शिप को टर्न कर लो, किस्मत अच्छी रही तो 5 पी एम तक हम लोग आइलैंड पे पहुँच जाएंगे। ये बोल के मैं सोने चला गया एंड सीधे 6 पी एम में उठता हूँ। मुझे लगा कि हम तो आइलैंड अब पार कर चुके होंगे एंड आगे हमें डेडली वेदर को फेस करना होगा। अब उसी टाइम जॉनथन वहाँ आता है एंड उसके पीछे सुजैन होती है और वो बोलता है, क्या मैं आपको हग कर सकता हूँ डैडी? मैंने पूछा क्यों? जॉनथन रिप्लाई करता है क्योंकि आप दुनिया के best daddy and best captain हो। मैं बोलता हूँ आज नहीं जॉन, मैं आज डरा हुआ हूँ। सुजैन तुरंत बोलती है डरने की क्या ज़रूरत है, आपने आइलैंड ढूंढ लिया, हम आइलैंड पहुंच गए हैं। मैं दौड़कर शिप पे जाता हूँ और आइलैंड मेरे सामने था और ये मेरे लिए सबसे ब्यूटीफुल आइलैंड था वर्ल्ड में, क्योंकि इस आइलैंड के चलते अब हम लोग बच जाएंगे। हम रात शिप में आइलैंड के किनारे बिताते हैं एंड सुबह उस आइलैंड के लोग पहुंच जाते हैं हमारे पास में। मैंने जैसे ही लैंड को टच किया तो मुझे बहुत सुकून मिला। सुजैन की ब्रेवरी को देखकर मैं बहुत ज़्यादा प्राउड में था और जॉनथन का statement we are not afraid to die was heart touching. So guys, इसी के साथ आज का हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आई होप चैप्टर बहुत ही अच्छे से क्लियर आउट हुआ होगा तुम लोगों को। देखो वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा लिटरली मेहनत लगता है इसलिए तुम्हारा एक subscribe means a lot for me, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक करना एंड एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट जरूर करना, मैं जरूर पढ़ूंगा कमेंट को एंड रिप्लाई भी दूंगा। सो मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thanks for watching the video.
Is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on.